तो यहाँ पर cbse बोर्ड का जो रीचेकिंग का ऑप्शन है वो अवेलेबल हो गया है। 26 तारीख से आपके फॉर्म ऑनलाइन आप भर पाओगे जिन बच्चों को कॉपी रीचेक करानी है। कैसे करानी है? पहला स्टेप होता है वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स। इस वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स के अंदर आपके सिर्फ टोटल करे जाते हैं, यानी कि जो टीचर हैं वो ये चेक करेंगे कि आपका जो टोटल है, यानी कि कहीं टोटल में तो कहीं मिस्टेक नहीं हो गई है, ये ध्यान रखना है। क्वेश्चन चेक नहीं होगा, सिर्फ टोटल मार्क्स चेक होंगे कि कम की कैलकुलेट करने में तो कहीं कोई मिस्टेक नहीं होगी, सिर्फ वही चेक होगा। उसकी फ़ीस है फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर सब्जेक्ट, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ के लिए पाँच सौ रुपये होते हैं एक सब्जेक्ट के। दूसरा स्टेप होता है उसके बाद फ़ोटोकॉपी। आपको आपकी जो शीट है, जो आप आंसर शीट वहाँ पे लिख कर आए हो, उसकी फ़ोटोकॉपी, उसकी ज़ीरोक्स कॉपी आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगी वेबसाइट पर, वो मिल जाएगी ऑनलाइन। तो आप उसमें देख पाओगे कि आपको किस तरह से मार्क्स दिए गए हैं, कहाँ पे मार्क्स काटे गए हैं, कहाँ पे मार्क्स दिए गए हैं। उसकी फ़ीस है सात सौ रुपये एक आंसर बुक की। कितनी है? सात सौ रुपये। फिर उसके बाद है तीसरा स्टेप, वो होता है री एवोल्यूशन। इसमें मतलब आपकी फिर से चेक हो जाएगी, मतलब आप क्वेश्चन चेक करा पाओगे। ये स्टेप है जिसमें आप अपना क्वेश्चन चेक कराते हो। एक क्वेश्चन के होते हैं सौ रुपये, हंड्रेड रुपीज़ पर क्वेश्चन। तो कैसे कराते हैं? तीन स्टेप में होता है। ध्यान रखना है कि आप जब तक पहला स्टेप नहीं कराओगे तो आप अगला स्टेप नहीं करा सकते हो। लगातार स्टेप कराने होते हैं, बीच में एक स्टेप नहीं छोड़ सकते हैं। अगर आपने पहला कराया, दूसरा नहीं कराया तो तीसरा नहीं करा सकते हैं, लगातार कराने होते हैं, तभी आप अपनी पूरी कॉपी को चेक करा पाओगे। तो ये स्टेप है, आपको ध्यान रखना है। और तारीख आपको देख ही रही होगी, डेट्स आपको दिख रही होंगी किस किस तारीख तक आप करा सकते हो। तो ये इसके हिसाब से आप ऑनलाइन करा पाओगे। फ़ीस आपको पता चल चुकी है और यहाँ पे पूरी डिटेल दे रखी है कि कैसे कैसे ये होता है। तो इसकी पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी, है ना, मिल जाएगी। इसको आप पूरी पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में या फिर टेलीग्राम के ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। और दूसरी बात क्या है कि यहाँ पे आपके जो मार्क्स है वो कम भी हो सकते हैं। मान लो आपके मार्क्स कम हो गए तो आपको कम वाले ही दिए जाएंगे। यहाँ पे साफ साफ लिखा होता है कि अगर मार्क्स कम आ गए तो कम वाले ही दिए जाएंगे, ठीक है। तो तीन स्टेप होते हैं, तीनों स्टेप में आपको ये करना होता है। ये क्लास ट्वेल्थ के लिए नोटिस है और इसमें टर्म टू का होगा, मतलब जो टर्म टू में आप देकर आए हो वही, क्योंकि टर्म टू में ही आपका सब्जेक्टिव हुआ है, टर्म वन में तो सब्जेक्टिव हुआ नहीं था, वो तो एमसीक्यू बेस्ड था। तो इसलिए इस तरह से आप अपना दोबारा रीचेक करा पाओगे। तो ठीक है, ये जो बच्चे कह रहे थे कि उनको रीचेक करानी है वो करा पाएंगे। और क्लास टेंथ में बस कुछ खास फ़र्क नहीं होता है, क्लास टेंथ का फ़र्क इतना होता है कि उनकी जो फीस होती है सेकंड स्टेप की वो थोड़ी कम होती है, वो पाँच सौ रुपये होती है, जिसमें से सात सौ रुपये है ना, उस उनकी पाँच सौ रुपये हो जाती है। बस इतना थोड़ा बहुत फ़र्क रहता है, ज़्यादा बाकी सारे रूल्स बिल्कुल सेम रहते हैं, ठीक है। तो ये क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ दोनों के लिए ये लगभग है, तो आप इसको देख सकते हो। कोई डाउट आएगा तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो या फिर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, टेलीग्राम ग्रुप पे अपने डाउट्स आप पूछ सकते हो।